नमस्कार बच्चों, मैं जितेंद्र कुमार शर्मा और मेरे साथ आप पढ़ रहे हैं कक्षा 10 के लिए हमारी पाठ्य पुस्तक आर्थिक विकास की समझ। बच्चों, आज हम शुरू करेंगे हमारा अध्याय संख्या पाँच, जो कि हमारी पाठ्य पुस्तक का अंतिम अध्याय है। हमारे अध्याय का नाम है उपभोक्ता अधिकार। तो इस चैप्टर में अगर हम मोटी मोटी बात करें तो हमें ये जानने को मिलेगा कि उपभोक्ता क्या होता है, उत्पादक क्या होता है, कैसे एक उत्पादक उपभोक्ता के रूप में कार्य करता है और कैसे एक उपभोक्ता उत्पादक के रूप में कार्य करता है। साथ ही साथ हम ये देखेंगे कि जो उपभोक्ता है उसको कौन-कौन से अधिकार हैं, इन अधिकारों के संरक्षण के लिए कौन-कौन से कानून बनाए गए हैं, कौन-कौन से आंदोलन किए गए, इससे रिलेट करके हम कई सारे एग्जाम्पल्स इस एग्जाम इस हमारे चैप्टर में देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज हम भाग संख्या एक, जिसमें हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि बाजार में उपभोक्ता की स्थिति क्या होती है, यानी कि कैसे बाजार में उपभोक्ता पूरे बाजार की जो धुरी है वो कहा जाता है, कैसे ये अर्थव्यवस्था को प्रभावित करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा अध्याय। देखिए, अध्याय में हमें कुछ बिंदु यहाँ दिखाई दे रहे हैं जिनके ऊपर हम यहाँ विस्तार से समझ बनाएंगे, जैसे शोषण के तरीके कि भाई उपभोक्ता के शोषण किन किन तरीकों से किया जा रहा है, उपभोक्ता के साथ में हम कहें फ्रॉड कहाँ कहाँ हो रहा है। उसके अलावा हम बात करेंगे सीधा मेन टॉपिक पर, जो होगा उपभोक्ता क्या है, इसकी स्थिति कैसी है, अर्थव्यवस्था में इसका क्या रोल है। साथ ही हम ये देखेंगे कि उपभोक्ता की सुरक्षा के लिए क्या-क्या कदम उठाए गए हैं, उपभोक्ता की सुरक्षा कैसे की जा सकती है, इन सब पर हम चर्चा करने वाले हैं। बिंदु संख्या चार में हम ये देखेंगे कि उपभोक्ता की सुरक्षा में सरकार की क्या भूमिका है, सरकार ने अपना क्या प्ले रोल यहाँ पे अदा किया है। साथ ही साथ हम ये देखेंगे उपभोक्ता समूह क्या होता है, उपभोक्ता न्यायालय कैसे कार्य करते हैं, इसके कौन-कौन से स्टेजेस होते हैं, उन सब पर हम विस्तार से समझ बनाएंगे। साथ हम ये देखने वाले हैं कि उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी क्या कहता है, इसके रूल एंड रेगुलेशंस क्या हैं, इन पर हम डिस्कस करेंगे। और साथ ही साथ हम ये देखेंगे कि कैसे उपभोक्ताओं को कौन-कौन से अधिकार हैं जो प्राप्त हैं और वस्तुओं का जो मानक प्रमाणन है, यानी कि हम कहें आईएसआई या फिर एगमार्क की हम बात करें, उसके ऊपर भी हम समझ बनाएंगे। और अंत में हम देखेंगे हमारे उपभोक्ता आंदोलनों को और उनका क्या-क्या प्रभाव हमें देखने को मिला है, इन सबको। तो चलिए शुरू करते हैं अध्याय को कुछ अखबार की कटिंग्स के साथ में। यहाँ पे हम कुछ खबरों को देख पा रहे हैं, जैसे गरीबों को मिलेगी सस्ती दालें, ठीक है, गलत दवा देने से महिला की मौत, नीम हकीमों के विज्ञापन पर सरकार को नोटिस, सुरक्षा की गारंटी के निहितार्थ, उपभोक्ताओं के विश्वास पर मार, प्रदूषित पानी, बिना डॉक्टर शुरू हो गया अस्पताल। ऐसी खबरें हम आए दिन अखबार में देखते रहते हैं, देखते रहते हैं, न्यूज़पेपर्स भरा रहता है ऐसी ऐसी खबरों पे, जहां हमें ये देखने को मिलता है कि कैसे ठगी की जा रही है, कैसे उपभोक्ता को परेशान किया जा रहा है, कैसे उसके अधिकारों का हनन किया जा रहा है। हम ऐसी खबरों को अक्सर देखते रहते हैं। बच्चों, इन खबरों को पढ़ने के बाद में एक बात तो स्पष्ट होती है कि कहीं ना कहीं ये खबरें ये प्रभाव डाल रही हैं, ये मैसेज देना चाह रही हैं कि कैसे जो नागरिक हैं, उपभोक्ता है, उनके अधिकारों को निहित किया गया है, कैसे उनकी सुरक्षा की जा रही है, या फिर एक उपभोक्ता का शोषण कैसे होता है, इन सब बिंदुओं को यहाँ इंडिकेट किया गया है। कैसे देखिए, गरीबों को मिलेगी सस्ती दाल, कौन देगा भाई? मिल वाले तो देंगे नहीं, ठीक है, किसान अपनी रेट पे बेचेगा, व्यापारी नहीं देगा, फिर कौन देगा? तो यहाँ सब्सिडी की बात करेंगे जो गवर्नमेंट द्वारा इशू की जाएगी और कैसे हम देखेंगे कि गरीबों को सस्ती दाल मिलेगी, ठीक है, या फिर हम ये कहें सरकार टैक्सेस कम करेगी या टैक्स फ्री करेगी, ये सब चीजें यहाँ मेंशन होंगी। अगली खबर पे चलते हैं, गलत दवा देने से महिला की मौत। तो हम ये समझ पा रहे हैं कि एक उत्पादक ने, या हम कहें जिसकी ड्यूटी थी, उसने अपनी ड्यूटी का निर्वहन सही रूप से नहीं किया और उसका हर्जाना एक महिला को अपनी जान दे करके चुकाना पड़ा। तो यहाँ पे एक उपभोक्ता का कैसे शोषण हुआ है, यहाँ तो यानी कि उसकी जान तक चली गई, ये शोषण हुआ है, तो ये कैसे किया गया, इसको इंडिकेशन दिया गया। आगे देखिए, नीम हकीमों के विज्ञापन पर सरकार को नोटिस, यानी किसी संस्थान ने मुद्दा उठाया कि भाई ये नीम हकीम है, ये अपने विज्ञापन दे रहे हैं, कई बार आप देखते होंगे इस दवा का इलाज हमारे यहाँ पे आइए, ऐसा इलाज किया जाएगा, वैसा इलाज किया जाएगा, इस टाइप की जो न्यूज़ है वो कौन कर, करते हैं? ये नीम हकीम होते हैं जिनके पास किसी तरह के डिप्लोमेज नहीं होते, डिग्रीज नहीं होती, बट ये अपना क्लिनिक शुरू कर देते हैं, उपचार करना शुरू कर देते हैं। तो इनको लेकर के, इनकी जो संस्थानें हैं उनको लेकर के किसी सामाजिक संगठन ने अपना मुद्दा उठाया तो कोर्ट ने सरकार को नोटिस जारी कर दिया, भाई आप इन पर क्या एक्शन लेने वाले हैं, ठीक है। तो ये भी एक उपभोक्ता की बात हुई। सुरक्षा की गारंटी की हम बात कर लें, उपभोक्ताओं के विश्वास पर मार हुई है, यानी कि उनका शोषण की हम बात करने वाले हैं इस खबर में। और साथ ही साथ देखिए, बिना डॉक्टर के शुरू हो गया अस्पताल, यानी कि जो जिम्मेदार व्यक्ति हैं जिनको कि उपभोक्ताओं के सारे जो अधिकार हैं उनको ध्यान रखना है, उन्होंने बिना उनको ध्यान रखे हुए एक अस्पताल को लाइसेंस इशू कर दिया और वहां पे कोई डॉक्टर भी नहीं है और वो शुरू हो चुका है। तो ये सारी खबरें कहीं ना कहीं ये बताती हैं कि कैसे आज उपभोक्ता की स्थिति है, ठीक है, कैसे उसका शोषण किया जा रहा है, उसको शोषण से बचाने के लिए जो सामाजिक संस्थानें हैं वो क्या कार्य कर रही हैं, सरकार अपनी जिम्मेदारी कैसे निभा रही है, ये सारे के सारे जो पॉइंट्स हैं वो इन खबरों से निकल करके आते हैं। तो चलिए अब विस्तार से समझ बनाते हैं अपने टॉपिक पे। तो देखिए, बाजार में अगर उपभोक्ता की हम बात करेंगे तो बाजार में इस डायग्राम से आप समझ सकते हैं, इस माइंड मैप से आप समझ सकते हैं कि कैसे एक उपभोक्ता की जो स्थिति है बाजार में वो क्या है। या तो वो एक उत्पादक होगा और उत्पादक होने के साथ साथ वो उपभोक्ता भी होगा। अरे ऐसा कैसे संभव है कि भाई कोई बना रहा है और वही उसका उपभोग कर रहा है, ऐसा कैसे संभव है? बिल्कुल संभव है। देखिए, आप एक छोटा सा एग्जाम्पल लीजिए, एक हम कह रहे हैं डेयरी प्रोडक्ट्स बनाने वाली कंपनी है, छोटी कंपनी है, ठीक है, वो क्या कर रही है, अपने प्रोडक्ट्स को बना रही है और उनका यूज भी कर रही है। तो ये क्या हुआ, यहाँ पे हम देख रहे हैं एक तरफ वो उत्पादक है उन वस्तुओं की, दूसरी तरफ वो उनकी उपभोक्ता है। अब इसको विस्तार से समझ देखो, उपभोक्ता क्या करता है? जो हमारे मेन क्षेत्रक हैं, जिनको कि हमने अध्याय संख्या दो में पढ़ा था, कौन से? तीनों क्षेत्रक याद है ना? प्राथमिक सेक्टर यानी कृषि एवं उस पर आधारित, जो उसकी गतिविधियों पर आधारित हमारा क्षेत्रक। द्वितीयक क्षेत्र जिसमें हम ये देखते हैं कि ये औद्योगिक गतिविधियों पर आधारित होता है, यहाँ पे हम मोस्टली उद्योगों को लेते हैं। तीसरा उद्योग वह होता है जो प्राथमिक और द्वितीयक से बिल्कुल अलग होता है, यहाँ किसी प्रकार का कोई प्रोडक्शन नहीं होता है, बट ये फिर भी क्षेत्रक होता है क्योंकि यहाँ पर वस्तुओं या हम कहें उत्पादों का निर्माण नहीं होता, परंतु उनको उत्पन्न करने के लिए, उनका प्रोडक्शन करने के लिए हेल्प की जाती है, सेवा प्रदान की जाती है। इसीलिए हमारे तृतीयक क्षेत्र को हम सेवा क्षेत्र भी कहते हैं। तो चाहे कृषि क्षेत्र को, औद्योगिक क्षेत्र को या फिर सेवा क्षेत्र को, इनमें कहीं ना कहीं व्यक्ति क्या क्या रोल अदा करता है भाई? उत्पादक का। आप ऐसा कैसे कह सकते हैं भाई उत्पादक होगा ही वो? देखो, व्यक्ति को अपना जीवन निर्वाह करना है, क्या चाहिए? मनी, यानी कि आय तो चाहिए, चाहिए ना। आय कहां से आएगी? जब वो किन्हीं ना किसी ना किसी क्षेत्र में कार्य करेगा, प्राथमिक में करो चाहे द्वितीयक में करो चाहे फिर तृतीयक में करो। तो आय के जो सोर्सेज हैं यानी तीनों क्षेत्रक हैं, वो कहीं ना कहीं हमारा जो उपभोक्ता है वो उत्पादक के रूप में यहाँ कार्य करता है। यहां से अर्निंग करने के बाद में वो जो निर्मित होने वाली वस्तुएं हैं या फिर जो सेवाएं हैं उनका कहीं ना कहीं उपभोग करता है। भाई देखो आप, जैसे कृषि क्षेत्र में किसान लग गया, ठीक है, खेती कर रहे हैं, अनाज उत्पन्न कर रहे हैं, अनाज बाजार में जाता है, अनाज से कई तरह के हम कहें प्रोडक्ट बन रहे हैं। हम ये देख, हमने देखा बिस्किट बन करके वापस आ रहा है, कहाँ आ रहा है भाई? किसान के घर में, ठीक है। तो हम क्या कह पा रहे हैं कि भाई बाजार में अगर हम उपभोक्ता की स्थिति की बात करेंगे तो वो उत्पादक भी है और फिर वो हमें उपभोक्ता के रूप में भी नजर आता है। चलिए विस्तार से इसके पॉइंट्स देखते हैं। बाजार में हमारी भागीदारी की हम बात करें तो उत्पादक और उपभोक्ता दोनों रूपों में होती है, होती है, समझ में आ गया, ठीक है। वस्तुओं एवं सेवाओं के उत्पादक के रूप में हम पहले वर्णित कृषि, उद्योग या फिर सेवा जैसे क्षेत्रों में कार्यरत हो सकते हैं। किसी भी एक क्षेत्र में हम कार्य करेंगे, ठीक है। उपभोक्ताओं की भागीदारी बाजार में तब होती है जब वे अपनी आवश्यकता अनुसार वस्तुओं या सेवाओं को खरीदते हैं। एग्जाम्पल किसान वाला क्लियर है ना यहाँ पे? चलो नेक्स्ट पॉइंट की ओर मूव करते हैं। उपभोक्ताओं के रूप में लोगों द्वारा उपभोग किए जाने वाली ये अंतिम वस्तुएं होती हैं। और ये हम जानते हैं कि अगर हम जीडीपी की बात कर रहे हैं, सकल घरेलू उत्पाद की बात कर रहे हैं, तो काउंटिंग कहां करनी है भाई? उत्पन्न होने वाली वस्तु पे नहीं, उसके अंतिम मूल्य पे। तो जाहिर सी बात है, चाहे प्राथमिक सेक्टर हो, द्वितीयक सेक्टर हो या फिर हमारा तृतीयक सेक्टर हो, इन तीनों की हम बात करेंगे, किसी भी क्षेत्र की आप बात कर लीजिए, तो वहां उत्पन्न होने वाली जो अंतिम वस्तु है उसका जो उपभोग करेगा वो हमारा उपभोक्ता कहलाएगा। पिछले अध्यायों की बात करें तो हम विकास को बढ़ावा देने की जो बातचीत हमने की थी, नियमों और नियंत्रणों की जो बात की थी, वो इसीलिए उठाए गए थे कि भाई जो अंतिम वस्तुएं हैं वो कैसे ना कैसे मूव करें और हमारी जीडीपी मूव करेगी। अगर इनका महत्व असंगठित क्षेत्र के मजदूरों की सुरक्षा के लिए उसी तरह हो सकता है जिस तरह साहूकारों द्वारा लगाए जाने वाले उच्च ब्याज दर से लोगों को बचाने के लिए नियमों और नियंत्रणों की जरूरत होती है। यानी कि हम ये कह रहे हैं कि अगर हम विकास के लिए जो जरूरी नियम और नियंत्रण हैं उनको लागू करते हैं तो ये सेम वैसा ही है जैसा कि गांव के किसान को विकास के लिए या कहें साहूकार से जो कर्जा है उससे बचाने के लिए, कर्ज जाल से बचाने के लिए सरकार जो नियम और नियंत्रण निर्धारित करती है, ये सेम वैसा ही होगा। यानी उपभोक्ताओं को भी हमें बचाना होगा। क्यों बचाना है? क्योंकि भाई ये उत्पादक भी हैं और ये ही उपभोक्ता भी हैं। कहीं ये उत्पादक की भूमिका अदा करते हैं तो अन्य क्षेत्र के ओर हम मूव करें तो वहां हम देखते हैं कि यही हमारे उपभोक्ता बन जाते हैं। तो इसी स्थिति को आगे बढ़ाते हुए हम कह सकते हैं इसी प्रकार से पर्यावरण की सुरक्षा के लिए नियमों एवं विनियमों की आवश्यकता होती है। यानी किसी भी सेक्टर में चले जाओ, विकास करना है, साहूकार, साहूकारों से आप किसानों को बचाइए, ठीक है, प्राथमिक सेक्टर को मूव कराइए, उसमें आप रोजगार के नए अवसर उत्पन्न कीजिए, प्रच्छन्न बेरोजगारी को हटाइए वहां से, उद्योगों को सस्ते ब्याज पर आप ऋण उपलब्ध कराइए। तो ये सब कार्य क्यों किए गए? विकास को मूव करने के लिए। ऐसे ही अगर पर्यावरण को बचाना है तो नियम विनियम बनाने पड़ेंगे। ठीक उसी प्रकार अगर उपभोक्ताओं का संरक्षण करना है तो उसके लिए भी हमें क्या बनाने पड़ेंगे? नियम और विनियम बनाने पड़ेंगे। देखिए उदाहरण की अगर हम बात करें तो उदाहरण के लिए अनौपचारिक क्षेत्रों के जो साहूकार कर्जदारों पर बंधन डालने के लिए तरह-तरह के दाव पेच अपनाते हैं। सामयिक ऋण के कारण वे उत्पादक को उत्पाद निम्न दर पर बेचने के लिए मजबूर कर सकते हैं। 35% दर, फिर वो 16% दर, और फिर अंत में हमने बैंक वाली देखी 8% दर। कुछ याद आया ये एग्जाम्पल? बिल्कुल आ गया होगा। हमारा चैप्टर नंबर 3 मुद्रा और साख में हमने वहां ये देखा था कि कैसे एक व्यापारी क्या करता है, किसी किसान को ऋण देता है और वो भी किस ब्याज पर, एक महाजन से कम ब्याज पर, परंतु बैंक से ज्यादा ब्याज दर पर देता है। साथ ही साथ वो एक बैंडेशन कर देता है, एक बंधन बना देता है कि आप अपना उत्पाद जैसे ही तैयार होगा आप मुझे ही सेल करेंगे, ठीक है। तो ये चीज क्या करती है, विकास में बाधा पैदा करती है और जो बेचारा कर्जदार है उसकी स्थिति को दयनीय बनाती जाती है। तो ये सब चीजें हम ये देख पा रहे हैं क्यों बनाना है, नियम विनियमों की आवश्यकता क्यों है, ताकि उपभोक्ता को या हम कहें जो उपभोक्ता उत्पादक है उसे कर्जदारों या हम कहें साहूकारों के जो बंधन है उससे बचाना है, उसका विकास करना है, इसीलिए हमें विनियम और नियमों की आवश्यकता होती है। बच्चों साथ ही साथ देखिए हमने ये भी देखा था कि वे सपना जैसी महिला को ऋण चुकाने के लिए अपनी जमीन बेचने को विवश कर सकते हैं।
याद है ना चैप्टर, सपना को अपनी जमीन तक बेचनी पड़ गई थी। इसी प्रकार असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले बहुत से लोगों को निम्न वेतन पर कार्य करना पड़ता है और उन परिस्थितियों को झेलना पड़ता है जो न्यायोचित नहीं होती, प्रायः उनके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक भी होती है। तो ये सारी चीजें जब हम देखते हैं तो हमारे सामने एक ही चीज निकल करके आती है कि इन सभी स्थितियों में जब हमने ये विस्तार से पिछले अध्यायों में चर्चा की कि भाई नियम विनियम बनाने हैं, कानूनों को मजबूत करना है, चाहे असंगठित क्षेत्र हो चाहे हमारा संगठित क्षेत्र हो, हर किसी पर ऑब्जर्वेशन की हमें जरूरत पड़ने वाली है। तो फिर एक उपभोक्ता का जो क्षेत्र है, यानी उपभोक्ताओं के लिए जो कानून है, नियम है, विनियम है, उनमें हम शिथिलता कैसे छोड़ सकते हैं? वहां भी तो हमें स्टेबिलिटी लेनी होगी, वहां भी तो हमें एक नियम कायदे कानूनों का निर्माण करना होगा। बच्चों, ऐसे शोषणों को रोकने के लिए और उनकी सुरक्षा हेतु हमने नियमों एवं विनियमों की बात की है। ऐसी कई संस्थान हैं जिनकी अगर हम बात करें, ऐसी कई संस्थाएं हैं जिनकी अगर हम बात करते हैं जिन्होंने ये सुनिश्चित करने के लिए लंबा संघर्ष किया है कि इन नियमों का अनुपालन हो। बाजार में भी उपभोक्ताओं की सुरक्षा के लिए नियम व नियमों की आवश्यकता हमें होती है, क्योंकि अकेला उपभोक्ता प्राय स्वयं को कमजोर स्थिति में पाता है। एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लो, देखो आपने एक प्रेशर कुकर ले लिया, ठीक है, प्रेशर कुकर वाले ने आपको बेचते समय कह दिया कि भाई ये लो पाँच साल की आपके पास में इसकी वारंटी है, ठीक है, कोई मिस्टेक हो मैं बैठा हूं ना, ऐसे बातें करके उसने आपको सेल आउट कर दिया, ठीक, आपने खरीद लिया। कुछ ही दिनों बाद में, some days after some days, seven days के बाद में आप ये देख पा रहे हैं कि वो प्रेशर कुकर फट गया या वो काम नहीं कर रहा, हम ये कहें वो उपयोगी नहीं रहा है। हम जब दुकानदार के पास में एज उपभोक्ता जा रहे हैं तो वो क्या करता है, उसको रिप्लेस करने से मना कर देता है। अब यहां आप क्या देख रहे हो, क्या हुआ, ये शोषण हो गया ना भाई, हमने दाम दिए हैं, पूरा पैसा पे किया है उस चीज के लिए, बट अब हमें जो नियम और विनियम है उनकी पालना करने के लिए ये जो दुकानदार है ये बाध्य नहीं हो रहा, यानी हमारा तो पैसा गया, अब नया लेना पड़ेगा, ठीक है, और ये क्या गारंटी भाई वो भी अच्छे से वर्क करेगा। तो यहां हम ये समझेंगे कि ऐसी स्थिति में जो उपभोक्ता है वो प्राय बाजार में स्वयं को अकेला पाता है और कमजोर फील करता है। इसीलिए पिछले अध्यायों में चाहे कोई भी कितनी भी हमने एग्जाम्पल्स दिए हो, हर जगह हमने ये देखा था कि उनको सुरक्षित करने के लिए, हमें उन्हें स्टेबल करने के लिए कई सारे नियम कायदे कानूनों की बात हमने वहां पे कर ली थी, चाहे वो हमारा श्रम कानून हो उसके लिए हमने देख लिया था, चाहे आरबीआई की गाइडलाइन के अनुसार बैंकों का जो लिक्विड को फ्लो करने का तरीका था वो हमने देख लिया था। तो ये सब चीज़ों की अगर हम बात कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं हम ये देखेंगे कि नियम और विनियम जो बनाए गए हैं वो चाहे असंगठित क्षेत्र की बात करें, संगठित की करो, औपचारिक फील्ड की कर लो, अनौपचारिक फील्ड की कर लो, कहीं भी करेंगे हम बात तो वो स्टेबल होने ही चाहिए सुरक्षा की दृष्टि से। तो एक अकेला उपभोक्ता जो कि बाजार में खुद को अकेला महसूस कर रहा है, तो क्यों ना उसके लिए भी नियम विनियमों का निर्माण किया जाए। तो इसी पर बहस होगा हमारा ये पूरा चैप्टर। तो चलिए आगे कुछ और चर्चाएं करते हैं। खरीदी गई वस्तु या सेवा के बारे में जब भी कोई शिकायत होती है तो विक्रेता सारा उत्तरदायित्व क्रेता पर डालने का प्रयास करता है। बिल्कुल करता है जी, आपको देखो सोच समझ के खरीदना चाहिए था, अब आपने पता नहीं इसमें कैसे यूज किया, आपने इसको ज़्यादा हम कहें टेम्परेचर पे यूज़ कर लिया, प्रेशर कुकर के संबंध में ऐसा ही कुछ कहा गया, आपने इसको साफ करते समय इसकी जो ऊपर के एलिमेंट्स हैं उनमें कुछ मिस्टेक कर दी होगी। ऐसा जो उत्तरदायित्व दिया जाता है वो विक्रेता क्या करता है, क्रेता पर डाल देता है, यानी खरीदने वाले पर डाल देगा। तो यहाँ पे ऐसी स्थिति में हम ये देखते हैं कि खरीदार होता है वो खुद को अकेला महसूस करता है, वो ये ठगा सा महसूस करता है कि मेरा तो शोषण हो चुका है। सामान्यतः उनकी प्रतिक्रिया होती है, आपने जो खरीदा है अगर वह पसंद नहीं है तो कहीं और जाइए, मानो बिक्री हो जाने के बाद में विक्रेता की कोई जिम्मेदारी नहीं रह जाती। और आपको भी कहीं ना कहीं ऐसा ही महसूस करने को मिला होगा, ऐसा अनुभव तो हुआ होगा ना कभी ना कभी। ऐसा क्यों होता है बच्चों? क्या विक्रेता की कोई रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है? क्या जो खरीदने वाला है, यानी जिसे हम उपभोक्ता के नाम से संबोधित कर रहे हैं, क्या उसके लिए कोई भी ऐसे कानून कायदे, सुरक्षा कानून कायदे नहीं बनाए गए हैं कि जिनके द्वारा वो बाजार में अपने आप को अकेला महसूस ना करे? तो ये सब नियम कायदे कानून बिल्कुल बनाए गए हैं और इस अध्याय में हम आगे चल करके विस्तार से उन सारे नियम कायदे कानूनों को जानेंगे और फिर आप देखेंगे कि कैसे हमें हमारे जो पावर्स हैं उनका पता चलता है और हम बाजार में कभी भी खुद को अकेला या कमजोर महसूस नहीं करेंगे। तो देखिए, साथ ही साथ उपभोक्ता आंदोलन की बात करेंगे हम, जो इस स्थिति को बदलने का एक बहुत छोटा प्रयास परंतु एक बहुत ही असरदायक दायक प्रयास रहा है। उपभोक्ता आंदोलन क्या है, कैसे हुआ, इसका नियम हम ये देखेंगे, इसके द्वारा कौन से जो कानून है उनका निर्माण किया गया, ये सब हम बातें इसमें करने वाले हैं। बाजारों में शोषण कई रूपों में होता है। उदाहरण की हम बात करें, कभी-कभी व्यापारी अनुचित व्यापार करने लग जाते हैं, जैसे दुकानदार उचित वजन से कम वजन तोलते हैं। बिल्कुल आपने देखा होगा, बट्टा मार लेते हैं ना, हमारी लोकल लैंग्वेज में बोले बट्टा मार लिया भाई, हमें तो उसने पूरा वेट ही नहीं दिया, पूरा जितना हम हमें चाहिए था, हम गए थे वन के जी लेने और उसने हमें दे दिया नाइन हंड्रेड ग्राम्स, ठीक है, यानी उसने नौ सौ ग्राम हमें चिपका दिया। तो भाई ये क्या हो गया, ये हमारा तो शोषण हो गया ना, पूरा पैसा दे दिया वन के जी का, पर हमें वन के जी थिंग मिली ही नहीं। इसके बाद में बात, बात करें, व्यापारी उन शुल्कों को जोड़ देते हैं जिनका वर्णन पहले न किया गया हो, या मिलावटी या दोषपूर्ण वस्तुएं भी वो हमें बेच देते हैं। तो कई सारे तरीके हैं भाई जिससे जिससे व्यापारी क्या करते हैं, अनुचित व्यापार करने लग जाते हैं। एमआरपी से ज़्यादा मूल्य पर हमें दे देते हैं। एमआरपी मतलब maximum retail price, MRP. MRP से ज़्यादा, छपे हुए मूल्य से ज़्यादा पर हमें वस्तु को दे दिया जाता है।
एक्सपायरी डेट की दे दी जाती है। देखा होगा आपने कई बार, वो तो हम देख लेते हैं तो उसे रिटर्न कर देते हैं, अदरवाइज वो हम यूज़ कर लें तो कई सारी मिस्टेक्स हो सकती हैं। ऐसे ही चाहे कम वजन की हम बात करें, अनेक सारे छुपे हुए शुल्कों की बात करें, या फिर हम बात करें ऐसे टैक्सेस जो होते ही नहीं है, भाई इसमें हमने माल भाड़ा ले लिया, ठीक है, वो सब हो गया, टैक्सेस में आ गया, उसके बाद में भी अपनी तरफ से एक आधा टैक्सेस और ऐड कर दिया, तो ये सब वो तरीके हैं जो कहलाता है अनुचित व्यापार। और इस अनुचित व्यापार के द्वारा होता है उपभोक्ता का बाजार में शोषण। बच्चों, जब उत्पादक थोड़े और शक्तिशाली होते हैं तो उपभोक्ता कम मात्रा में खरीदारी करते हैं और बिखरे हुए होते हैं। देखो कैसे इस चीज को हम ये समझते हैं। देखो, जब उत्पादक थोड़े और शक्तिशाली होते हैं और उपभोक्ता कम मात्रा में खरीदारी करते हैं और बिखरे हुए होते हैं तो बाजार उचित तरीके से कार्य नहीं करता है। कैसे नहीं करता है? देखो, अगर उत्पादक पावरफुल होंगे, ठीक है, तो कई सारे कायदे कानून हैं जिनको वो फॉलो नहीं करेंगे, ठीक, उन पे लगाम, यानी हम ये कहें बेलगाम का एक घोड़ा है तो क्या हम उसे एक नियम में, हम कहें एक रेस में आराम से दौड़ा सकते हैं? नहीं कर सकते ना। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि उस पर बैंडेशंस नहीं है, वो अपनी मर्जी से इधर जाएगा उधर जाएगा, एक स्ट्रेट लाइन में हम उसको नहीं चला सकते। अब इसकी दूसरी स्थिति की हम बात करें, हमारे पास में उसकी लगाम है, लगाम है तो हम क्या कर सकते हैं, उसको एज फॉरवर्ड हम गाइड करके चला सकते हैं, जिस तरफ हम उसे मूव कराना चाहें करा सकते हैं, करा सकते हैं ना। तो सेम वही स्थिति होती है जब उत्पादक थोड़े शक्तिशाली हो जाते हैं। और अदर स्थिति की हम बात करें कि उपभोक्ता कैसे होंगे, कम मात्रा में हो और बिखरे हुए होते हैं तो बाजार उचित तरीके से कार्य नहीं कर सकता। कैसे नहीं कर सकता भाई? मार्केट की अगर हम बात कर रहे हैं तो जो प्रोडक्शन हाउसेज हैं वो क्या कर रहे हैं, प्रोडक्शन बना रहे हैं, उत्पादन कर रहे हैं, उन्होंने उत्पादन कर दिया। अब उपभोक्ता ने क्या किया, उसको उस चीज की डिमांड है, अगर डिमांड है तो सप्लाई बढ़ जाएगी, डिमांड और सप्लाई एक दूसरे से सेम कार्य करती हैं, डिमांड ज्यादा सप्लाई ज्यादा तो मार्केट बूम करता है। प्राइजेस की बात हम बाद में करेंगे। तो यहाँ मार्केट बूम करेगा, सकल घरेलू उत्पाद हमारा बढ़ेगा, जीडीपी ग्रोथ करेगी, और जीडीपी ग्रोथ करती है तो अर्थव्यवस्था मूव कर जाती है। तो इसी स्थिति में अगर उपभोक्ता हमारे नील हो रहे हैं, कम मात्रा में खरीदारी करते हैं, बिखरे हुए हैं, तो चाहे प्रोडक्शन हाउस कितना ही प्रोडक्शन बना ले, उनकी जब तक खपत नहीं होगी तब तक हमारी इकोनॉमी मूव नहीं कर सकती। भाई जीडीपी क्या है? अंतिम उत्पादित वस्तु का अंतिम मूल्य, यानी सेल आउट मूल्य की बात हम करने वाले हैं, तभी हम निकाल पाते हैं हमारी जीडीपी। तो इस हिसाब से यह लाइन हमारी क्लियर होती है कि उपभोक्ता अगर कम मात्रा में खरीदारी करते हैं, बिखरे हुए होते हैं और उत्पादक थोड़े और शक्तिशाली होते हैं तो बाजार सही ढंग से कार्य नहीं कर पाता। विशेष रूप से यह स्थिति तब होती है जब इन वस्तुओं का उत्पादन बड़ी-बड़ी कंपनियां कर रही हैं। अब भाई बड़ी कंपनियों का क्या रोल है, चैप्टर 4 याद कर लो, जहां हमने बहुराष्ट्रीय कंपनियों की बात कर ली थी। बहुराष्ट्रीय कंपनियों में अगर हम जाते हैं तो ये देखते हैं उनके पास में वो पावर है कि वस्तु की गुणवत्ता को वो निर्धारित कर सकते हैं, लागत को वो निर्धारित कर सकते हैं, कई प्रकार के शुल्क होते हैं जिनको वो निर्धारित कर सकते हैं, कितना प्रोडक्शन होगा इस मात्रा को वो निर्धारित कर सकते हैं। एज इट इज हम ये कह सकते हैं बहुराष्ट्रीय कंपनियां मार्केट को घुमा सकती हैं, घुमा सकती हैं ना, किसी भी वस्तु के उत्पादन को घुमा सकती हैं। भाई कैसे घुमाएंगी, फोर्थ चैप्टर में हमने अच्छे से डिस्कस कर लिया था, यहाँ डिस्कस करने की हमें कोई आवश्यकता नहीं है। तो ये बड़ी कंपनियां जब कार्य करती हैं तो इन वस्तुओं का उत्पादन को लेकर के बाजार की जो उचित तरीके से कार्य करने की स्थिति है वो प्रभावित होने लग जाती है। बच्चों अधिक पूंजी वाली, शक्तिशाली और समृद्ध कंपनियां विभिन्न प्रकार से चालाकी पूर्वक बाजार को प्रभावित कर सकती है। अगर सोचो आप एक छोटी सी एग्जाम्पल से देखिए, जैसे हमने ये देखा कि बाजार में कोई प्रोडक्शन को सस्ते दामों पर लाना है, किसके बस में है ये? बहुराष्ट्रीय बड़ी कंपनियों के बस में। वो इतना प्रोडक्शन फ्लो कर देंगी, इतना प्रोडक्शन फ्लो कर देंगी, लघु कुटीर उद्योग सब साफ उनके प्रोडक्शंस के आगे। क्यों कर देंगी? क्योंकि देखो बहुराष्ट्रीय कंपनियां दो तरीके से काम करती है, हमने देख लिया था। ये क्या करती हैं, या तो टेक ओवर करती हैं स्मॉल एज या स्थानीय कंपनियों को, या फिर हम बात करें ये क्या करती है, ज्वाइंट में व्यापार करना स्टार्ट कर देती हैं, प्रोडक्शन करना स्टार्ट कर देती है। तीसरी स्थिति ये होती है स्थानीय कंपनी के ऑर्डर देती है, अपने अकॉर्डिंग रेटों पर माल बनवाती हैं और फिर इसे सेल आउट करती हैं। एक स्थानीय <clears throat> हम बात करें, एक ऐसी कंपनी है जो साबुन की कॉस्टिंग नाइन रुपीज लेके आ रही है, ठीक है, और जब बहुराष्ट्रीय बड़ी पूंजी वाली अधिक शक्तिशाली कंपनियां हैं जो कई सारा नुकसान भी सहन कर सकती है, यानी इन्हें फर्क नहीं पड़ता, इनकी आय इतनी होती है कि इनको एक बार में एक प्रोडक्ट से होने वाले नुकसान से कोई फर्क नहीं पड़ता। इनकी हम जब टोटल वेल्थ की बात करते हैं तो हम देखते हैं हजारों करोड़ रुपीस में इनकी वेल्थ चलती है, चलती है ना। तो आपने भी देखा होगा न्यूज़पेपर्स में पढ़ते हैं इतने हजार करोड़ की ये कंपनी, इसका इतना टर्नओवर, ऐसी खबरें हम पढ़ते हैं। तो इसका मतलब ये है कि ये बहुत अधिक पूंजी वाली कंपनियां होती हैं, बहुत पावरफुल होती हैं, बहुत ही रिच कंपनियां होती हैं। तो अगर इस साबुन की हम बात कर रहे हैं तो नाइन रुपीज में एक स्थानीय कंपनी बना रही है। अब बहुराष्ट्रीय कंपनी ने क्या किया, ये देखा कि साबुन बनाने का जो केमिकल है वो किस रूट पर, किस एरिया में सबसे सस्ता है। उस एरिया में इन्होंने या तो अपना प्रोडक्शन हाउस स्टेबल कर लिया क्योंकि पैसे की कोई कमी नहीं है ना, या फिर वहां के लोकेलिटीज से इन्होंने एक ट्रेड का वो एग्रीमेंट कर लिया कि भाई आप इतना साबुन हमें इस कॉस्ट पर बना कर देंगे सेवन रुपीज पर, ठीक है, सेवन रुपीज पर इन्होंने कह दिया वन लाख की जो क्वांटिटी है वो हमें फिलअप कराओ भाई, ठीक। अब आप ये देख पा रहे हैं एक बंदा जो नाइन रुपीज में किसी चीज को बना रहा है, दूसरा बंदा सेवन रुपीज में किसी चीज को बना रहा है, तो आप कौन सी चीज को मार्केट में इजीली सेल कर सकते हैं। प्राइस की बात करते हैं, इसने क्या किया, नाइन रुपीज में सेल आउट कर दिया। अब ये नाइन रुपीज में सेल कर सकता है क्या? नहीं कर सकता ना भाई, उतनी तो उसकी कॉस्टिंग है, कैसे कर देगा, कैसे वो मुनाफा कमाएगा, कैसे वो अपने वर्कर्स को पे करेगा, नहीं कर सकता ना। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि ये जो कंपनियां हैं वो बाजार को प्रभावित कर सकती हैं। ये प्रोडक्शन की बात हुई।
अब हम बात करेंगे, एक छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं। देखो आप ये देख रहे होंगे कि पार्ले बिस्किट का ही ले लेते हैं, सबसे इजी होता है। देखो पार्ले बिस्किट में आज हम देखते हैं थर्टी थ्री परसेंट फ्री एक्स्ट्रा, ऐसा कुछ आता है लिखा हुआ आता है ना। पर आप अगर चार महीने पहले का कोई पैकेट उठा करके कंपेयर करेंगे वेट की, तो थर्टी परसेंट फ्री होने के बाद भी उसका वेट पुराने वाले पैकेट से कम ही होगा। ऐसा कैसे? यही होता है चालाकी पूर्वक बाजार को प्रभावित करना। कैसे करना भाई? उन्होंने क्या किया, पहले एक पैकेट आ रहा था 80 ग्राम का, कितने ग्राम का आ रहा था? 80 ग्राम का, ठीक है। अब कंपनी ने क्या किया, उसको 50 ग्राम का पैकेट बना दिया। 50 ग्राम का पैकेट बना करके उस पर 30 परसेंट एक्स्ट्रा ऐड कर दिया। तो आप ये देख पाएंगे कि 50 का 30 परसेंट अगर हम बात करें तो लगभग 15 ग्राम हमारे पास में एक्स्ट्रा आया। टोटल अमाउंट कितना हुआ? 65 हो गया। यहां कितना दे रही थी? 80। अब आप देख सकते हैं पंद्रह पर, पंद्रह ग्राम कम भी कर दिया, तैंतीस परसेंट तीस परसेंट एक्स्ट्रा भी शो कर रही है। उपभोक्ता क्या करता है, दो ही शब्द देखता है, फ्री है ना, और दूसरा होता है एक्स्ट्रा। तो फ्री और एक्स्ट्रा ऐसे वर्ड्स हैं जो हमें बाजार में उपभोक्ताओं को भ्रमित कर देते हैं। तो इसे कहते हैं चालाकी पूर्वक बाजार को, उपभोक्ताओं को डाइवर्ट करना। बच्चों, उपभोक्ताओं को आकर्षित करने के लिए वे समय-समय पर मीडिया व अन्य स्रोतों से गलत सूचनाएं तक दे देते हैं। अरे आपने देखा होगा सेवन डेज चैलेंज, सात दिन में बाल उगाइए, लंबे घने काले बाल कीजिए, ऐसे ऐड आप देखते हैं। तो ये सब चीजें हम क्या कह रहे हैं, ये हम देख पा रहे हैं, कहाँ देखते हैं? मीडिया पर देखते हैं, बाजारों में हम देखते हैं कि जगह जगह पंपलेट्स होंगे, होर्डिंग्स लगे हुए हैं, कहीं कहीं हम देखते हैं कि भाई होर्डिंग्स लगे हुए हैं, कहीं कहीं हम क्या देखते हैं कि जो हमारी सोशल मीडिया है वहां पे ऐड चलते रहते हैं। तो ये सब भ्रमित करने के तरीके होते हैं और ये सूचनाएं सत्य नहीं होती हैं। आपने न्यूज़पेपर पढ़ा होगा, थोड़े दिन पहले हम देखे, हम देख रहे थे कि जो हमारा सिनेमा जगत है वहाँ के कुछ सितारों पर भी इसकी हम कहें अंधे इसका इसका दुष्प्रभाव देखने को मिला था, उन्होंने भी कोई ऐड किया था, है ना। तो ये सब चीज़ें हम ये देख पा रहे हैं कि कैसे उपभोक्ताओं को आकर्षित किया जाता है गलत सूचनाएं दे करके। चलो एक एग्जाम्पल लेते हैं। एक कंपनी ने यह दावा करते हुए कि माता के दूध से हमारा उत्पाद बेहतर है, सुना होगा आपने इस कंपनी के बारे में, सर्वाधिक वैज्ञानिक उत्पाद के रूप में शिशुओं के लिए दूध का पाउडर पूरे विश्व में कई वर्षों तक उस कंपनी ने बेचा। ठीक है, कई वर्षों के लगातार संघर्ष के बाद कंपनी को यह स्वीकार करना पड़ा कि वह झूठे दावे करती आ रही थी। यानी कई सारे संगठनों ने इसका विरोध किया, क्योंकि हम जानते हैं मां का दूध सर्वाधिक पौष्टिक युक्त होता है, सबसे बढ़िया होता है, परंतु इस कंपनी ने उसे ही नकार दिया और एक दुष्प्रभाव या हम कहें एक गलत प्रचार अपना शुरू कर दिया।
इसी तरह सिगरेट उत्पादक कंपनियां से यह बात मनवाने के लिए कि उनका उत्पाद कैंसर का कारण हो सकता है, न्यायालय में लंबी लड़ाई लड़नी पड़ी। अतः उपभोक्ताओं की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए नियम और विनियमों की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पे बच्चों हमने ये देखा इन एग्जाम्पलों के थ्रू कि कैसे जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं वो उपभोक्ताओं को डाइवर्ट करती हैं, आकर्षित करके उन्हें उनका शोषण करती हैं। तो यहाँ तक हम ये कह सकते हैं कि इन उपभोक्ताओं के अधिकार, क्या अधिकार था कि उपभोक्ता को हम एग्जाम्पल के थ्रू देखें कि ये अधिकार था कि उसे सही सूचनाएं मिलनी चाहिए, उसका पालन कंपनी ने नहीं किया, संघर्ष किया गया, अंत में कंपनी को अपना दावा वापस लेना पड़ा। उसी प्रकार सिगरेट की कंपनियों को ये मेंशन करना पड़ता है, तंबाकू उत्पाद वालों को ये मेंशन करना पड़ता है कि तंबाकू जानलेवा है, इससे कैंसर हो जाता है। ये सूचना आजकल तंबाकू पे लिखी जाती है। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि हमने देखा कि अब उपभोक्ताओं का जो अधिकार है उसके लिए संघर्ष किया जा रहा है। तो बच्चों इसके बाद में अब हम कुछ प्रश्नों पे चर्चा कर लेते हैं और अपने नॉलेज को डेवलप करते हैं। देखिए आओ इन पर विचार करें, वे कौन से विभिन्न तरीके हैं जिनके द्वारा बाजार में लोगों का शोषण हो सकता है? भाई कई सारे तरीके हैं, कई सारे तरीके हैं। अगर हम इन तरीकों की बात करें तो देखो, जैसे हम बात करें घटिया सामग्री बेच दिया, ठीक है, कम वजन के द्वारा बेच रहे हैं, मूल्य से अधिक पर बेच रहे हैं, या हम ये कहें संबंधित प्रोडक्ट की सूचनाएं छिपा करके मिलावटी बेचा जा रहा है। तो ये सारे कई सारे तरीके हैं जिनके द्वारा उपभोक्ताओं का शोषण बाजार में किया जाता है। तो चलिए इन पर नजर डाल लेते हैं। देखिए उपभोक्ताओं के शोषण के मुख्य तरीके नीचे लिखित किए गए हैं या वर्णित किए गए हैं। जैसे माप के तहत, देखो माप की अगर हम बात करें तो जो वास्तविक मात्रा है उसके लिए चार्ज दिया जाना वाजिब होता है। परंतु कई बार हम ये देखते हैं, आप मिठाई का एग्जाम्पल ले लीजिए। भाई आप मिठाई लेने जाते हो, मिठाई वाला क्या करता है, एक कागज का बॉक्स रखता है, उसमें आपको मिठाई तोल करके देता है। उस बॉक्स का वजन भी मिठाई के भाव से ही लिया जाता है। आपने सपोज कीजिए आठ सौ रुपये पर केजी वाली मिठाई परचेज की, ठीक है, तो पर केजी एक केजी मिठाई इस बॉक्स में डाली जाएगी और जब हम तराजू का वजन देखेंगे तो 1000 ग्राम्स हमें दिया जाएगा विद द बॉक्स. तो ये बॉक्स हमें किस भाव पड़ा भाई, आठ सौ रुपये केजी के भाव से हमें पड़ रहा है। तो ये सब चीजें क्या हैं, ये सब हम कह सकते हैं उपभोक्ताओं का शोषण करने का तरीका है। माप के तहत देखिए, विक्रेता आमतौर पर मापा माल के तहत देते हैं और वास्तविक मात्रा के लिए चार्ज करते हैं, यानी कि जैसा हमने यहाँ पे इसको डिस्क्राइब कर लिया है अच्छे से, ये वाला एग्जांपल आप यहाँ समझ सकते हैं। उच्च कीमत की बात करें, विक्रेता अधिक लाभ कमाने के लिए आमतौर पर निम्न गुणवत्ता वाले सामान बेचते हैं और वो भी कैसी रेटों पर बेचते हैं भाई, उच्च कीमत पर बेचते हैं। ठीक है, आगे मिलावट की हम बात कर सकते हैं, इसके द्वारा भी शोषण किया जाता है। मिलावट का अर्थ क्या होता है? मिलावट का अर्थ है कि जो भोजन में या हम कहें किसी भी सामग्री में अवांछित पदार्थों को मिलाना, प्रतिस्थापित करना, इसे हम कहते हैं कि मिलावट की गई है और इससे ग्राहकों को भारी नुकसान होता है। भाई आपके पैसों का तो नुकसान हो ही रहा है, पर उस मिलावटी वस्तु का उपभोग करने से आपको शारीरिक रूप से भी परेशान होना पड़ सकता है। मिर्च में हम देखते हैं गैरू पाउडर मिलाया जा रहा है, मिलाया जा रहा है। तो ये सब चीजें क्या हैं? काली मिर्च में हम देखते हैं पपीते के जो बीज होते हैं उनको मिला दिया जाता है। तो ये सब मिलावट की जाती है और इससे मुनाफा कमाया जाता है, परंतु इस सब के द्वारा जो शोषण होता है वो होता है उपभोक्ता का। बच्चों आगे की बात करें, जो झूठा दावा, ये हमने एग्जाम्पल में देखा था कि विक्रेता विज्ञापनों के माध्यम से अपने उत्पाद के स्थायित्व और गुणवत्ता के बारे में झूठा दावा करते हैं। भाई हमारे उत्पाद से ये हो सकता है, आप इतने दिन यूज कीजिए आप ऐसे हो जाएंगे, आपको ये प्रॉफिट होगा, ये सब दावे किए जाते हैं। वो क्या होते हैं? झूठे होते हैं अक्सर। भाई देखो ना, आजकल हम ये देखते हैं तंबाकू में केसर मिला हुआ है, केसर मिला हुआ है। भाई केसर का भाव क्या है और तंबाकू किस भाव में आप बेच रहे हो, क्या ये पॉसिबल है? तो ये सब चीजें क्या है? ये सब हैं झूठे दावे। इसी प्रकार जो अन्य तरीका है वो है जमाखोरी और कालाबाजारी। देखो जमाखोरी एक ऐसा शब्द है, आप सम, इसके मैंने जैसा कि आपको फर्स्ट क्लास में ही बता दिया था कि इकोनॉमिक्स में हम कोई भी अगर डेफिनेशन फाइंड करना चाहें तो हमें शब्दों को समझ लेना। जमाखोरी यानी जमाखोर कौन होता है? जो जमा कर लेता है। तो क्या किया जाता है कि जो बाजार में जो डेली मर्रा की जो चीज़ें हैं जिन्हें हम रोज़ उपभोग में लेते हैं उनको इकट्ठा कर लिया जाता है, उनका स्टोर कर लिया जाता है। स्टोर करने से क्या फ़ायदा होता है? डिमांड आ रही है, स्टोर में जा रही है, मार्केट में नहीं आ रही, तो उसका जो हम कह रहे हैं भाई उसकी जो सप्लाई है वो बाधित हो चुकी है, अब वहां से मांग उठना शुरू हो जाएगी। अरे भाई ये मिल नहीं रही, अरे भाई ये तो रोक लग गई, आ क्यों नहीं रही, प्रोडक्शन कम हो रहा है क्या, ऐसा वैसा करके उसके भाव बढ़ा दिए जाते हैं। और फिर ये जमाखोर क्या करते हैं, उस चीज़ की कालाबाजारी करते हैं। एक तो होता है बाजार में बेचना, एक होता है कालाबाजारी, ब्लैक में बेचते हैं, और ब्लैक में आपको पता है एमआरपी से भी ऊपर बेचा जाता है। तो ये वो तरीके हैं जिनके द्वारा हम ये देखते हैं कि कैसे बाजार में किसी भी वस्तु की कृत्रिम कमी, कृत्रिम कमी मतलब जो होती नहीं है वास्तविक रूप से, उसको पैदा किया जाता है और आवश्यक वस्तुओं का स्टॉक रख लिया जाता है ताकि वस्तुओं को उच्च कीमत पर बेचा जा सके। और इसी प्रकार किया जाता है उपभोक्ताओं का शोषण, और हम देखते हैं इसका दुष्प्रभाव केवल और केवल उपभोक्ताओं पर पड़ता है। आगे बात करेंगे हम, घटिया सामान के थ्रू भी उपभोक्ताओं का शोषण किया जाता है। विक्रेता अधिक मुनाफा कमाने के लिए आमतौर पर घटिया सामान बेचते हैं। अरे एक सीधा सा एग्जाम्पल ले लो, बकेट, प्लास्टिक की बकेट की हम बात कर लेते हैं। प्लास्टिक की बकेट आप देखते हो एक बंदा बेच रहा है 250 की, छोटी बकेट है भाई, ठीक है, 250 में बेच रहा है। एक बंदे को हमने देखा वो बेच रहा है उसको 150 की।
साइज सेम है, अंतर क्या है? अंतर देखो बच्चों ये होता है कि अगर हम इसकी बात कर रहे हैं, इसमें आपको क्या लगता है ये अच्छी क्वालिटी की होगी, है ना, और ये वाली कैसी होगी, लोअर क्वालिटी की। ऐसा कुछ ही लगता है ना, जिसके दाम ज़्यादा है वो चीज़ अच्छी होगी, यही हमारी मानसिकता होती है। पर जब हमने पता किया तो हमें ये पता चला कि ये जो आ, वस्तु है या बाल्टी है वो घटिया क्वालिटी की है, परंतु इसको उच्च गुणवत्ता वाला बता करके विक्रेता क्या कर रहा है, हायर रेंज पर सेल कर रहे हैं। अरे सेलो कंपनी की देख लो, सेलो कंपनीज के डुप्लीकेट्स होते हैं, अच्छे से ब्रांड्स के डुप्लीकेट्स आ गए, जिसके द्वारा क्या किया जाता है, विक्रेता इन डुप्लीकेट सामान को जो अच्छे प्रोडक्ट हैं उनकी सेम रेट पर बेचते हैं और इसका एकमात्र जो नुकसान उठाना पड़ता है वो उठाना पड़ता है हमारे उपभोक्ता को। तो बच्चों इसके बाद में जो अगला तरीका है वो है बिक्री के बाद की सेवाएं। गारंटी वारंटी की हम बात कर चुके हैं। गारंटी और वारंटी की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे हम ये देखते हैं कि विक्रेता आमतौर पर उपभोक्ताओं को बिक्री के बाद संतोषजनक सेवाएं नहीं दे पाते। आपको फाइव ईयर की वारंटी दे दी गई है, अगर टू इयर्स में भी आपका खराब हो जाता है तो आपको इतने चक्कर लगवाए जाते हैं कि आप परेशान होकर कहते हो मुझको तो नहीं चाहिए गारंटी वारंटी, मैं तो दूसरा परचेज कर लूंगा। या फिर हम ये देखते हैं कि साफ तौर पर मना भी कर दिया जाता है। तो ये भी वो तरीका है जिसके द्वारा उपभोक्ताओं का बाजार में शोषण किया जाता है। इसके अलावा डुप्लीकेट सामान जिसकी चर्चा हमने कर ली, बड़े-बड़े अच्छे-अच्छे ब्रांड्स का डुप्लीकेट आजकल मार्केट में अवेलेबल होगा, है ना, देख सकते हैं ना कई सारे first copy, second copy, third copy के नाम से हम इन्हें जानते हैं। अरे ब्रांडेड लेने से बढ़िया कॉपी ले लो, कॉपी बहुत सस्ता आ रहा है, पर हम ये नहीं देख पाते कि ये कैसा सामान है भाई, डुप्लीकेट सामान है और अंत में हमें ही इसका नुकसान उठाना पड़ेगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, आपकी राय में उपभोक्ताओं की सुरक्षा के लिए सरकार की क्या भूमिका होनी चाहिए? जहां हमने किसानों को साहूकारों से बचाने की बात करी थी, जहां हमने विकास के लिए प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक क्षेत्र को मूव कराने की बात करी थी, वहीं हमें यह भी देखना होगा कि कैसे उपभोक्ताओं को जो संरक्षण है वो प्रदान करने के लिए सरकार को क्या-क्या कदम उठाए जाने चाहिए। देखो बच्चों, अगर हम बात करें, जब हम सार्वजनिक क्षेत्र की बात करते हैं यानी हमारे सरकारी तंत्र की बात करते हैं, तो हम ये समझ जाते हैं कि ये एकमात्र ऐसा तंत्र है जो समाज कल्याण के लिए कार्य करता है। कहा तो ऐसा ही जाता है ना, क्योंकि निजी क्षेत्र क्या करता है, केवल और केवल लाभ कमाने की बात करता है। जबकि हम ये देखते हैं जो सार्वजनिक क्षेत्र है उसका पहला मोटो होता है सामाजिक कल्याण। तो सरकार को आगे बढ़ करके इन उपभोक्ताओं के संरक्षण और सुरक्षा के लिए कार्य करना होगा। भूमिकाएं क्या-क्या हो सकती हैं? कई सारे कानून हैं वो लागू कर देना चाहिए। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 के आगे हम बात करेंगे, उसको प्रभावी रूप से ढंग से लागू कर देना चाहिए। हम ये कह सकते हैं कि न्याय विधान को इतना सख्त बनाना चाहिए इस मिलावट, जमाखोरी, शोषण को लेकर के कि जो शोषण करने वाले हैं, जमाखोरी करने वाले हैं, उपभोक्ता के साथ में जो 420 करने वाले हैं, वो इतना घबराएं, इतना डरें कि वो ऐसा कार्य ना करें। तो चलिए विस्तार से समझ बनाते हैं। देखिए, उपभोक्ताओं की सुरक्षा के लिए उपभोक्ता कानूनों और विनियमों का उचित विज्ञापन होना चाहिए। हर व्यक्ति को ये पता होना चाहिए कि भाई मेरे राइट्स क्या हैं। अरे भाई मुझे ये पता है कि अगर मैंने कोई वस्तु परचेज की है, मेरे पास बिल है उसका, और फिर भी मुझे एक्सचेंज या वारंटी या गारंटी की सुविधा नहीं दी जा रही है, तो मैं उसके खिलाफ कहीं ना कहीं कंप्लेन करूं, ये मुझे पता हो तो मैं अपने अधिकारों का उपभोग कर सकता हूं और मेरा शोषण होने से बच सकता है। साथ ही साथ हम ये देखेंगे कि इन नियमों का ज्ञान होना ही नहीं, अपितु इनका कड़ाई से पालन किया जाना भी हो पॉसिबल होना चाहिए। मतलब ऐसा ऑब्जर्वेशन होना चाहिए कि भाई ये कानून सही से लागू हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, ये भी ऑब्जर्व होना चाहिए। भाई देखो, किसी भी पैकेट की हम बात करें, नियम क्या कहता है, एमआरपी होनी चाहिए, एक्सपायरी डेट्स होनी चाहिए, बैच नंबर होना चाहिए, कब बना है वो होना चाहिए, ये सब बातें मेंशन होनी चाहिए, वेट मेंशन होना चाहिए। अब क्या होता है, अगर एमआरपी मेंशन नहीं है तो आपको उसके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। ऐसा काम होगा तो आगे जो उसके जैसे होंगे वो ऑटोमेटिक सुधर जाएंगे। जब क्या होता है, हम किसी एक आ, कहें कि जैसे हमने किसी एक को गलत चलने वाले को सजा दे दी तो लगभग कई सारे उसको देख करके सुधर जाते हैं, है ना। वैसा ही यहाँ होता है, अगर अच्छे से कानून लागू होता है, किसी गलती करने वालों को सजा होती है, उसको नियमों के अनुसार दंड विधान में लाया जाता है, तो हम ये देखेंगे कि उसके जैसा कार्य करने वाले ऑटोमेटिक सुधरना शुरू कर देते हैं। और भाई आपने गलती कर दी, आपको कोई सजा नहीं हुई, तो आप पड़ोसी यार कुछ नहीं होता भाई, तू भी ऐसा ही कर, बहुत बढ़िया मुनाफा होता है, कुछ भी नहीं होता, क्या होता है, बस आके चला गया, कह गया, कंप्लेन करेगा, कहाँ करेगा। तो ये सब चीज़ें हम ये देखेंगे कि जो कानून और विनियम बनाए गए हैं उनका उचित विज्ञापन होना चाहिए और उनका कड़ाई से पालन किया जाना चाहिए। सरकार को उत्पादकों के लिए यह अनिवार्य करना चाहिए कि प्रत्येक उत्पाद की कीमत यानी एमआरपी, निर्माण तिथि, एक्सपायरी सॉरी प्रोडक्शन डेट और हम कहें आ, समाप्ति तिथि, एक्सपायरी डेट, गारंटी वारंटी की समय अवधि, निर्माता का नाम, पता और टेलीफोन नंबर मुद्रित किया जाना चाहिए। तो ये कार्य कौन, आप कह के देखो किसी कंपनी को कि भाई ये सब मेंशन करो, कोई करेगा नहीं करेगा ना। किसके कहने पर होगा ये कार्य? सरकार के द्वारा अनिवार्यता रूप से नोटिस जारी करने पर यह कार्य संभव होगा। और जब इतना कार्य संभव हो जाएगा तो हम ये समझ पाते हैं कि हर चीज मेंशन हो गई पैकेट्स पे, हमारे पास में लिखित में सब चीजें आ चुकी हैं, तो फिर हमारे जो अधिकार है उनका शोषण नहीं किया जा सकता। तो देखा बच्चों कैसे आपने कि हमने ये पता करने की कोशिश की कि बाजार में उपभोक्ता की वर्तमान स्थिति क्या है, यानी काल्पनिक स्थिति को हमने यहाँ पेश किया है कि कैसे वो जो उपभोक्ता है उसका शोषण किया जा रहा है, सरकार जैसे तंत्र की यहाँ क्या गारंटी हो सकती है या क्या वर्क हो सकता है, क्या भूमिका हो सकती है, किन किन तरीकों से शोषण किया जा रहा है और हमें ये शोषण रोकना क्यों चाहिए। इन सभी प्रश्नों का जवाब ढूंढने की कोशिश की आज हमने हमारी कक्षा में। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूं सारे बिंदु जो आज की कक्षा से रिलेट थे आपको समझ में आ गए होंगे। मिलता हूं आपसे अगली कक्षा में, तब तक के लिए धन्यवाद बच्चों।